वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the art of living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के अगले एपिसोड में आप सबका स्वागत है। ऋषि उद्दालक की कहानी हम पिछले एपिसोड में देख रहे थे। आगे महर्षि वशिष्ठ और प्रभु रामचंद्र जी में क्या संभाषण होता है वो देखते हैं। वशिष्ठ जी ने आगे कहा, हे राम, इस प्रकार रहते हुए अर्थात निरंतर आत्मा की प्रकृति का अनुसंधान करते हुए शांति को प्राप्त करो। चेतना की स्थिति के प्राप्ति वैराग्य को बढ़ाने, धर्मशास्त्रों का अध्ययन करने, गुरु के आदेशों पर चलने और निरंतर अनुसंधान में लगने से ही होती है। चार मार्ग यहां पर बताए हैं। चेतना की, उस शुद्ध चेतना की परम स्थिति की प्राप्ति वैराग्य को बढ़ाने से, धर्मशास्त्रों का अनुसंधान करने से, अध्ययन करने से, गुरु के आदेशों पर चलने से और नित्य आत्म अनुसंधान करने से होता है। तो इन चारों का इस्तेमाल करके या इनमें से किसी एक का इस्तेमाल करके हम चेतना की परम अवस्था तक पहुंच सकते हैं। यदि जागृत बुद्धि तीक्ष्ण और धारदार हो तो तुम बिना अन्य साधनों के भी शांति को प्राप्त कर सकते हो। अगर तुम्हारी बुद्धि एकदम तीक्ष्ण है ना, धारदार का मतलब क्या, एकदम शार्प, तीक्ष्ण। अगर तुम्हारी बुद्धि एकदम तीक्ष्ण है तभी भी तुम उस परम चेतना की स्थिति की प्राप्ति कर सकते हो। राम ने पूछा, हे महर्षि, कुछ ऐसे भी है जो आत्मज्ञान में स्थित रहते हैं, ऐसे भी है जो क्रियाकलापों में लगे रहते हैं, और कुछ ऐसे भी है जो विभिन्न क्रियाकलापों से दूर रहते हैं और समाधि में स्थित रहते हैं। इनमें से उत्तम कौन है? राम का प्रश्न बहुत ही दिलचस्प है। कुछ लोग हैं जो प्रतीत निष्क्रिय होते हैं, समाधि में बैठे हैं, कुछ करते नहीं है, या कुछ लोग हैं वो सारे क्रियाकलापों में अपने आप को व्यस्त भी रखते हैं, सारे डे टू डे एक्टिविटीज हो सक-, एक्टिविटीज हो सकते हैं या और भी कुछ चीजें हो सकती है, उसमें अपने आप को लिप्त रखते हैं, फिर भी आत्मज्ञानी है।
कुछ है जो स्थिर होकर बैठे हैं समाधि में, <clears throat> ध्यान की स्थिति में, वो भी आत्मज्ञानी है। तो इन दोनों में से उत्कृष्ट कौन है? वशिष्ठ ने कहा, हे राम, समाधि वह स्थिति है जिसमें व्यक्ति इंद्रियों के पदार्थों तथा विषयों को स्व से नहीं जोड़ता और इस प्रकार आंतरिक शांति में हर समय डूबा रहता है। समाधि की स्थिति क्या है? जिसमें व्यक्ति इंद्रियों के पदार्थों को तथा विषयों को स्व के साथ नहीं जोड़ता। कोई भी इंद्रियों को जब जब हम स्व के साथ जोड़ते हैं ना, तो कर्मों में लिप्त हो जाते हैं। ये देखा है आपने, इंद्रियों जन्य पदार्थों के साथ या इंद्रियों के साथ जब जब हम उस स्व को, अहम को जोड़ते हैं तो कर्मों के इस चक्र में उलझ जाते हैं। पर समाधि की स्थिति क्या है? स्थिर होकर बैठकर वो अपने भीतर के स्व को ना तो इंद्रियों के साथ या इंद्रिय जन्य पदार्थों के साथ जोड़ता है। जब यह बोध हो जाता है कि पदार्थों का संबंध मात्र मन से होता है, तो इस प्रकार आंतरिक शांति में स्थित रहते हुए भी कुछ क्रियाकलापों में संलग्न हो जाते हैं और कुछ उनसे दूर रहते हैं। देखो, पदार्थों का संबंध ये मन तक ही सीमित है, यही जिसको बोध हो गया ना, फिर उसको फर्क नहीं पड़ता वो क्रियाकलापों में उलझा रहे या समाधि में स्थित होकर बैठा रहे, दोनों दोनों इस सिचुएशंस में, दोनों कंडीशंस में उसे कुछ फर्क नहीं पड़ता। दोनों को चिंतन मनन का आनंद प्राप्त होता है। यदि समाधि में स्थित किसी का मन दुचित्ता रहता है तो वह पागल व्यक्ति है। समाधि के बाद भी मन में दुश्चित्ता, चिंता रहती है, या दुश्चित्त कह सकते हैं जो अशुद्ध है, शुद्ध नहीं है, तो फिर उसको पागल ही कहना चाहिए कि समाधि के पास जाकर भी ये सारा क्या कर रहा है। इसके विपरीत यदि दिखने में किसी पागल व्यक्ति का मन भी सभी प्रकार के धारणाओं से मुक्त तथा दुश्चित्ता नहीं है तो वह आत्मज्ञानी है और उसकी समाधि अटूट है। इसके विपरीत भी हो सकता है कि कोई दिखने में तो पागल है लेकिन वो पूरी तरीके से उसका मन या तो दुश्चिंता नहीं है या तो उसने सभी धारणाओं से अपने मन को मुक्त कर लिया है, तो वो भी आत्मज्ञानी है, समाधि के स्थिति पे है। तो बाह्य आवरण से, ये बाह्य दर्शन से हमें ये पता नहीं चलेगा कि कौन सही में आत्मज्ञान में डूबा है और कौन नहीं। ये यहां पर बता रहे, चाहे वह विभिन्न व्यापारों में संलग्न हो और चाहे वह निर्जन वन में रहता हो, आत्मज्ञान में दुश्चित्तापन नहीं होता। जो मन बद्ध मानसिकताओं से मुक्त है वह दूषित नहीं होता, भले ही वह कुछ समय व्यापारों में संलग्न क्यों रहे। व्यापार का मतलब एक्चुअल बिजनेस नहीं, जीवन से जुड़ी हुई जो भी क्रियाएं होती है उसको भी एक तरीके का व्यापारी कहा गया है। तो या वो व्यक्ति कोई भी व्यापारों में या कोई क्रियाओं में अगर संलग्न भी रहे, लेकिन उसका जो वो चित्त है, मन है, वो ना मुक्त है, वो चेतना के उस स्थिति में पहुंच चुका है, शुद्ध स्थिति में। फिर वो बाह्य अंग से क्या करता है, जीवन के ऊपरी स्तर पे वो क्या करता है, वो कुछ ज्यादा मायने नहीं रखता। चिंतन और अचिंतन का अंतर इस बात में है कि मन में विचार संबंधी हलचल है या नहीं। इसलिए मन को मानसिक बाध्यता से रहित करो। मन को मानसिकता, मानसिकता क्या करती है? बाध्य करती है। हमारा जो स्वभाव है, मानसिकता है, वो हमें उलझा देती है। तो उससे जो मुक्त कर सकता है ना मन को मानसिक बाध्यताओं से, वो सही में ज्ञानी है या आत्मज्ञानी है। अबाध्य मन दृढ़ होता है। ऐसा होना स्वयं में ध्यान, स्वतंत्रता तथा शाश्वत शांति है। अबाध्य मन अकर्ता होता है और आत्मज्ञान के उच्च स्तर को प्राप्त कर लेता है। अबाध्य मन अकर्ता होता है। जो मन मानसिकताओं के चंगुल में नहीं फंसा ना, उनसे मुक्त है ना, वो मन अकर्ता है। मन शुद्ध हो चुका है, चेतना के स्वरूप में पहुंच चुका है, फिर वो बंधा हुआ कैसे रहेगा?
ये यहां पर कह रहे हैं। इसलिए व्यक्ति को सभी प्रकार की मानसिक बाध्यताओं को दूर करने के लिए सचेष्ट होना चाहिए। चिंतन या समाधि उसे कहते हैं जिससे संसार से संबंध सारी इच्छाएं और आशाएं समाप्त हो जाती है और दुख, भय और इच्छा से स्वतंत्र होने के फलस्वरूप आत्मा अपने आप में स्थित हो जाती है। समाधि किसे कहते हैं? एक बार फिर से सुनना, जिससे संसार से संबंध सारी इच्छाएं आशाएं समाप्त हो गई। संसार से जुड़ी हुई कोई भी इच्छा आकांक्षा अभी शेष नहीं रही, उसी स्थिति को समाधि की स्थिति में पहुंच गए ऐसे कहते हैं। और वो जब हो जाता है तो क्या होता है? दुख, भय और इच्छा से स्वतंत्र हो जाते हैं। और फिर क्या होता है? आत्म स्वरूप में स्थिति प्राप्त होती है। यदि पदार्थों के साथ आत्मा की मिथ्या पहचान को मनसा त्याग दो और तभी जहां तुम्हारी इच्छा हो वहां जाओ, फिर चाहे घर में रहो या वन में रहो, गृहस्थ पूर्ण मानसिक निष्क्रियता को प्राप्त कर लेता है, उसका घर ही वन हो जाता है। जिसने मन को शुद्ध कर दिया, जिसने मन को मुक्त कर दिया, जो उस चेतना की स्थिति में स्थित हो गया, उसके बाद कुछ फर्क नहीं पड़ता वो घर में रह रहा है या जंगल में रह रहा है। वो घर में रहकर भी जंगल में जाने के बाद जैसे शांति की अनुभूति को प्राप्त करता है, वैसे वो भले गृहस्थ क्यों न हो, हर जगह अपने घर में भी वैसे स्थिति को अनुभव करता है। यदि वहां उसका मन शांति में स्थित है, उसमें अहम भाव नहीं है, तो उसके लिए नगर भी वन है। लेकिन इसके विपरीत अगर वो जंगल में है लेकिन वहां पे वो अगर बद्ध है तो वो जंगल भी वो नगर हो जाएगा। और अगर वो नगर में है, पूरे जहां पे नगर का मतलब क्या, जहां पे बहुत सी क्रियाएं होती रहती है, कुछ ना कुछ एक्टिविटी चलती रहती है, और उसने अपने मन को बाध्य नहीं होने दिया, मुक्त कर दिया, तो उसके लिए नगर के बीचों बीच रहकर भी वो वन में ही अपने आप को अनुभव कर सकता है।
इसके विपरीत वन उसके लिए नगरों के समान है, जिसके मन की इच्छाएं और विकारों से भरे हुए हैं। वही कहा कि दोनों है, जंगल में जाकर भी कुछ फायदा नहीं है अगर तुम्हारा मन मुक्त नहीं है तो, और अगर घर में भी रहोगे या नगर के बीचों बीच भी रहोगे और तुमने वो शांति को, मन को बाध्यता से मुक्त कर लिया है, तो तुम्हारे लिए वो भी वन के समान है। गहरी नींद में मन की अन्य मनस्कता प्रशमित हो जाती है, आत्मज्ञान आत्मज्ञान को प्राप्त कर लेता है। अब चाहे जैसा वैसा करो। गहरी नींद की स्थिति में ना कोई अस्तित्व शेष नहीं रहता। गहरी नींद की स्थिति में लय हो जाते हैं उस परम चेतना के साथ। वो स्थिति प्राप्त कर लो, फिर कुछ फर्क नहीं पड़ता। तुम्हारे मन में जो आए वो करो, उससे कुछ असर नहीं पड़ेगा, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। यही यहां पर बतलाया जा रहा है। तो मन को बाध्य होने से मुक्त करना, यही सबसे प्रथम और महत्वपूर्ण उद्देश्य है। उसे अगर तुमने हासिल कर लिया, फिर जो राम ने प्रश्न पूछा था, फिर उसमें कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। वो क्रियाकलाप करते रहे या ध्यान की स्थिति में बैठे रहे, वो चाहे जिस जैसे भी आपको प्रतीत हो रहे हो, दिख रहे हो, वो है तो एक ही जगह पर परम आनंद की स्थिति में। आज के इस एपिसोड में यहीं पर रुकते हैं, अगले एपिसोड में देखते हैं और क्या होता है। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।